हेलो दोस्तों, आपका यूट्यूब चैनल Jio Science में स्वागत है। मैं कमलेश कुमार क्लास ट्वेल्व का फिजिक्स पिछले लेक्चर में दिखा हुआ कि हम लोग Refraction of light का पूरा का पूरा लेक्चर के बारे में पढ़ लिए, power of lens, lens mekar formula proof कर लिया, spherical formula प्रूफ कर लिया, Power of lens का फार्मूला वन बटा ए प्रूफ किया। जब दो लेंसों को जोड़ेंगे तब क्या होगा, वहाँ पर भी Power of lens निकाले, पी बराबर P one plus P two. आज Power of lens पर ही कुछ क्वेश्चन आज करवाएंगे हम लोग, जो क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है। सब्जेक्टिव से लेकर ऑब्जेक्टिव तक पहचानने का तरीका क्या है Lens का, कैसा क्वेश्चन पूछेगा Power of lens के फॉर्मूले पर, ये आज, आज हम लोग जानने वाले हैं। तो पहले हम एक क्वेश्चन लिख रहे हैं, उसके बाद आगे का सॉल्यूशन आप लोग कीजिएगा, उसके बाद हम करेंगे। पहला क्वेश्चन है the focal length of convex lens is 25 centimetre, find the power of, power of convex lens. Convex lens का पावर बताना है, निकालना है। आप लोग इस क्वेश्चन को नोट कीजिए और जल्दी से बनाइए, फट सो, ज़रा सा भी देरी नहीं किया। कितना आंसर आएगा, आंसर ला के दिखाइए फटाक सो। क्या क्वेश्चन का सोल्यूशन हो गया, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन का सोल्यूशन हो गया। हाँ, कितना आएगा आंसर इसका, कितना लाया आप लोग आंसर, इसका आएगा answer plus four dioptre. Very good answer, four D answer होगा। अभी कैसे होगा, इसमें क्या प्रोसेस लगाना होगा, इसके बारे में हम लोग जस्ट अभी जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। चलिए, बिल्कुल राइट जवाब प्लस फोर डी आएगा। अब कैसे आएगा, सोल्यूशन करते हैं। पहले क्या दिया हुआ, Focal length दिया हुआ है, Focal length छोटा ए बराबर दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर। हम लोग को मालूम है कि convex lens का Focal length क्या होता है, पॉजिटिव होता है। पी बराबर हम लोग को वाट निकालना, पी का मतलब Power of lens। बताइए Power of lens का फॉर्मूला क्या होता है, पी बराबर वन बटा एफ होता है। ये सेंटीमीटर में आप लोगों को मालूम है कि Focal length जो होता है Lens का ऑलवेज हमेशा जो होता है वो मीटर में लिया जाता है। तो पहले ये सेंटीमीटर को पहले मीटर में चेंज करेंगे तो पच्चीस बटा क्या करना पड़ेगा, सौ करना पड़ेगा मीटर में। तो कट का है कितना, चार, तो आ गया वन बटा चार मीटर। रखेंगे हम लोग पी बराबर वन बटा वन बटा फोर मीटर, ऊपर चल जाएगा तो आया कितना, प्लस फोर डी।
चार डायोप्टर। बात आ गया क्वेश्चन यदि सेंटीमीटर में रहेगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जब कोई क्वेश्चन सेंटीमीटर में रहेगा तो क्या कोई डायरेक्ट फार्मूला है? हाँ है, उसके लिए डायरेक्ट एक फार्मूला है, P बराबर क्या होता है, वन बटा एफ इंटू सौ। ये एफ को क्या कर दिया, ऑलरेडी सेंटीमीटर में था, इसको मीटर में चेंज कर दिया। तो ये आप फार्मूला को यूज कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है सिर्फ सेंटीमीटर के लिए। जैसे इस पर भी बनाएंगे हम लोग, P बराबर वन बटा एफ, एफ का वैल्यू कितना है तो रख दिया यहाँ पर पच्चीस और इंटू कितना कर दिया चार, चार से गुना करेंगे, ब-, ब-, चार से क्या लगाएंगे, भागा लगाएंगे तो आएगा कितना डी, फोर डी। चलिए तो क्वेश्चन का जवाब आप लोगों को मालूम हो गया होगा कि Convex lens का जो Power of lens होगा वो कितना डी होगा, फोर डी होगा। क्या इस क्वेश्चन को इरेज कर दिया जाए, क्योंकि ये आसान क्वेश्चन है, परंतु क्वेश्चन ना करने से यही क्वेश्चन आपके लिए टफ साबित हो जाएगा और बहुत तकलीफ आएगा ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव का आंसर करने के लिए। इरेज कर रहे हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन एक बार फिर दे रहे हैं, आप लोग बना के दिखाइएगा जस्ट। ऑप्शन क्या रहेगा, जैसे देखिए P बराबर आया फोर डी, ऑप्शन रहेगा ए में फोर डी, बी रहेगा माइनस फोर डी, सी रहेगा कुछ और दे सकता है। जैसे आप लोग फोर डी लाए, ए, इसको जीरो पॉइंट, ए, कुछ और दे सकता है, यहाँ पर टू डी दे सकता है प्लस में, फिर माइनस में टू डी दिया हुआ रहेगा। इसका मतलब प्लस माइनस कोई ना कोई वैल्यू सेम रहेगा, एक बार प्लस में एक बार माइनस में। चलिए अगला क्वेश्चन सेकेंड नंबर क्वेश्चन, अ, दिखाया जाए। सेकेंड नंबर क्वेश्चन ही फर्स्ट नंबर था। सेकेंड नंबर क्वेश्चन क्या होगा, second number question the focal length of, यहाँ पर लिख दिया जाए कॉनकेव, कॉनकेव और यहाँ पच्चीस सेंटी, पच्चीस की जगह पर बीस centimetre. Find the power of, power of concave lens, किसका निकालना है, concave lens का निकालना, निकालिए। बीस सेंटीमीटर दिया हुआ है Focal length. चलिए इसका सॉल्यूशन किया जाए, फर्स्ट सॉल्यूशन कीजिएगा, कितना इसका वैल्यू आएगा बताइए जल्दी। इसका वैल्यू कितना लाया आप लोग, कितना लाया इसका value, plus five D, plus five D आप लोग लाए वैल्यू कितना लाए, प्लस फाइव डी। कोई बोल रहे हैं minus five D, minus five D, क्या दोनों में से अब दुविधा वाला क्वेश्चन आ गया। प्लस फाइव डी किसका आंसर होगा, माइनस फाइव डी आंसर भी होगा। क्या ऐसा हो सकता है? नहीं, माइनस फाइव डी बिल्कुल राइट जवाब, बिल्कुल राइट जवाब, माइनस फाइव डी आएगा। अब कैसे आएगा देखिए, अब हम लोग क्वेश्चन को हल करते हैं। सॉल्यूशन बताइए, Focal length कितना दिया हुआ है, Focal length छोटका एफ का वैल्यू कितना दिया हुआ है, बीस सेंटीमीटर। आप लोगों को मालूम है कि कॉनकेव है और कॉनकेव ऐसा होता है और इसका Focal length left side में होता है, यहाँ से यहाँ तक दिया हुआ पच्चीस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो इधर का वैल्यू क्या होता है, इधर का वैल्यू क्या होता है आप लोगों को मालूम होगा, इधर का वैल्यू नेगेटिव, नेगेटिव ले लिया। P बराबर निकालना है वाट, तो P बराबर फार्मूला होता है वन बटा एफ। अब बताइए सेंटीमीटर में डायरेक्ट फार्मूला लगा दिया, कितना गुना कर दिया सौ, तो वन बटा कितना होगा पच्चीस, वन बटा हो गया नहीं बीस दिया हुआ है, वन बटा बीस लिख दिया माइनस में, और इंटू कितना सौ, बीस पच्चीस कितना हो जाएगा सौ आ गया, फाइव डी माइनस में फाइव डी माइनस क्या दिखा रहा है कि Focal length का क्या था, क्या था नेगेटिव था, तो माइनस फाइव डी राइट जवाब होगा, राइट जवाब होगा। क्या आप लोग ऐसा क्वेश्चन आएगा तो क्या आप लोग बता दीजिएगा, क्वेश्चन बना लीजिएगा। चलिए और भी आगे क्वेश्चन पढ़ाया जाए, इरेज कर दें, इरेज करें। चलिए थर्ड नंबर के बाद सेकेंड नंबर के बाद थर्ड नंबर क्वेश्चन है। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या आएगा आपके सामने जस्ट आने वाला है। Third number question, third number question क्या होगा, बोलेंगे the, the power of, the power of convex lens, convex lens plus two D, plus two D, convex lens is plus two D, plus two D, find the, find the focal length of convex lens. Convex lens का Focal length निकालना है। और ये उल्टा दिया हुआ है, पिछले बार हम लोग को पावर निकालना था और ये Focal length निकालना है। जिस समय वहाँ पर Focal length दिया हुआ था पावर निकाले थे, और ये Focal length निकालना है। चलिए सोल्यूशन किया जाए। आप लोगों को मालूम है पी बराबर कितना डी दिया हुआ है, टू डी दिया हुआ है। कितना डी दिया हुआ है, टू डी दिया हुआ है। अब बताइए एफ बराबर हमको वाट निकालना है, तो पी बराबर फार्मूला होता है वन बटा एफ, तो पी का एफ का वैल्यू निकालना है, तिरछा तिरछी क्या करेंगे गुना कर देंगे, पी इंटू एफ बराबर वन, तो हमको एफ का वैल्यू निकालना है तो वन बटा पी हो गया, तो एफ बराबर हो जाएगा वन बटा पी का वैल्यू कितना लाए, टू डी लाया, कितना डी लाया, टू डी लाया। तो इसका हल कर लेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट फाइव मीटर। कितना मीटर आएगा, जीरो पॉइंट फाइव मीटर, क्योंकि डी इसका ऐसा ही मात्रक, इसको लिखेंगे वन बटा मीटर लिखेंगे तो मीटर चल जाएगा ऊपर। यदि सेंटीमीटर में लाना है तो सेंटीमीटर में क्या करेंगे हम लोग यहाँ से सौ से गुना कर देंगे तो आ जाएगा पचास सेंटीमीटर। क्या चीज में आएगा, प्लस में आएगा, ध्यान दीजिएगा ये पचास सेंटीमीटर क्या चीज में आएगा, प्लस में आएगा। तो दोनों दे सकता है, यहाँ पर मीटर वाला भी दे सकता है और सेंटीमीटर वाला भी दे सकता है। ज़्यादा उम्मीद ये रखता है सेंटीमीटर वाला, क्योंकि हर लगन ले लाता है कुछ ना कुछ वैल्यू और निकल, और मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करने नहीं जानता है, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज नहीं करने आता है, तो वहाँ तो प्रॉब्लम होता है। यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस भी होगा, प्लस और माइनस पर विशेष ध्यान दीजिएगा, प्लस और माइनस पर विशेष ध्यान न देने के कारण आपका क्वेश्चन वहीं से मिसप्रिंट कर जाएगा। आपका वैल्यू आ गया मान लीजिए फोर डी, और यदि माइनस में दिया हुआ है आपको आना चाहिए था माइनस फोर डी, तो आप लोग चुन लीजिएगा यही। और प्लस वाला क्या होता है कि हमेशा छुपा हुआ सोचता है लोग, अब मार के चल जाता है आंसर वहाँ पर। ये ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या इरेज कर दिया जाए, इरेज कर दिया जाए क्वेश्चन के पीछे।
चलिए अगला क्वेश्चन, थर्ड के बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन। आज हम लोग तीन चार क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद अगला लेक्चर में ह्यूमन आई के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन चौथा नंबर के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा, क्वेश्चन नंबर चौथा क्या होगा? The power of, the power of concave lens is, is, is five D. Find the, find the, इसको डी अच्छे से लिखा जाए, find the focal length of concave lens. चलिए निकाला जाए, इस क्वेश्चन को भी हल किया जाए। कैसे हल करेंगे? दिया हुआ है, सॉल्यूशन करेंगे हम लोग। पी देले है, कितना देले है, ध्यान दीजिए, concave lens है, यहाँ पर माइनस फाइव डी होना चाहिए, क्योंकि concave lens हमेशा नेगेटिव होता है, तो लिख दिया यहाँ पर क्या चाहिए, माइनस फाइव डी। चलिए निकालना हमको, एफ निकालना, एफ बराबर वाट, तो एफ का लगाएंगे, पी बराबर क्या होता है, वन बटा एफ, इसलिए एफ बराबर वन बटा पी। पी का वैल्यू कितना है, तो माइनस में है इतना डी, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, हल करेंगे तो आएगा जीरो पॉइंट, भागा लगाएंगे वन बटा पाँच में तो आएगा कितना, ध्यान दीजिएगा जीरो पॉइंट टू आएगा, कितना आएगा, जीरो पॉइंट टू आएगा माइनस में, इतना मीटर आ गया एफ का वैल्यू। इसको सेंटीमीटर में चेंज करना चाहते हैं तो कितना से गुना कर देंगे हम लोग, सौ से गुना कर देंगे, तो एफ बराबर वैल्यू हो जाएगा माइनस बीस सेंटीमीटर। इसका मतलब आंसर क्या होगा, माइनस बीस सेंटीमीटर। चलिए तो आप लोग आज का क्वेश्चन हम लोग किए Power of lens पर, ठीक है। इसके बाद हम लोग लेक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो हम लोग, अ, ह्यूमन आई के बारे में पढ़ेंगे, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ेंगे। ह्यूमन आई क्या है, ह्यूमन आई के ऊपर वाले भाग को क्या कहते हैं, अंदर वाले भाग क्या कहते हैं, जो हम लोग का आई में गोलाकार रचना है उसको क्या कहेंगे। तो इस लेक्चर को पढ़ने के लिए, इस वीडियो में इस लेक्चर को पढ़ने, इस लेक्चर को पढ़ने के लिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और फुल एनर्जी के साथ सपोर्ट करें। जय हिंद।